नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब के मेरे इस चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, कितने ही दोस्तों ने कमेंट किया था कि Religare और zerodha के बीच में क्या फ़र्क है या दोनों में बेस्ट कौन है इन दो Broker में। तो मैं यही बताऊँगा, बताना चाहता हूँ लाइव दिखाकर आपको, क्योंकि आप देख रहे हैं ये जो प्लेटफॉर्म है वो Religare Broker का डायनेमिक प्लेटफॉर्म है। इसका रिव्यू भी आप देख पा रहे होंगे। Nifty, Sensex, bank Nifty, Nifty mid fifty, Nifty IT, Nifty next fifty, ये सब हैं। और ये बीच में चैट का कॉलम बना हुआ है डायग्राम, बट अभी चैट किसी ऑप्शन में नहीं शो कर रहा है। चूँकि मार्केट आज क्लोज है, मैं ये वीडियो सैटरडे को बना रहा हूँ, इसलिए आपको चार्ट नहीं दिखाई दे रहे हैं। लेकिन यह इसमें डेली आपको चार्ट मिल जाएंगे, जो कि एक दिन से लेके पाँच साल तक के लिए रहते हैं। और इसकी खासियत कुछ ऐसी है कि आपको इसमें हर एक स्टॉक के बारे में जानकारी मिलती है, जो भी ज़्यादा एक्टिव हो, ज़्यादा या तो अप में हो या डाउन में। इसमें आपको टॉप गेनर निफ्टी में दिखाई देंगे। सेंसेक्स पे जाइएगा, टॉप गेनर सेंसेक्स, नीचे जाइएगा टॉप लूजर, टॉप गेनर, सब कॉलम में आपको मिलेंगे। और यही है इसकी खास जो विशेषता है, उसमें ये आते हैं। Zerodha में ये चीज़ आपको नहीं मिलते हैं। Zerodha का भी रिव्यू दिखाऊंगा इसके बाद में, इसमें देखिए आपको उसके बाद में दिखाएंगे। ये जिस कॉलम में भी जाइएगा उसमें टॉप गेनर है ना और टॉप लूजर आपको नीचे में मिल जाएंगे। ये हर एक स्टॉक के बारे में है और कोई भी स्टॉक के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो सिर्फ यहाँ से सर्च कीजिए कोई भी। जैसे मैं just dial, just dial search करता हूँ, सर्च में आ गया N S E B S E search dial, N S E मैंने सेलेक्ट किया। अब देखिए इसका ओवरव्यू में आपका मार्केट ओपन कितने पे हुआ, डे हाई कितना था, डे लो कितना था, प्रीवियस क्लोज कितना पे हुआ था, बावन वीक हाई क्या था, बावन वीक लो क्या था, इसमें सब दिखाई देंगे, है ना। और इसकी एक अदर इंफॉर्मेशन रहता है न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट, जो कि आपको Zerodha में नहीं मिलते हैं।
जस्ट डायल से रिलेटेड जो भी अपडेट आए होंगे यहाँ पे नीचे में दिखाई देंगे। और ये आपका प्लस पॉइंट है, किसी भी शेयर को ख़रीदने या बाई करने से पहले ही आप इसको देख सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है। क्योंकि जो स्टॉक आप ख़रीदने जा रहे हैं उस उसका न्यूज़ यदि आपको उस टाइम मिल जाते हैं तो उसके हिसाब से अपना पोर्टफोलियो मेंटेनेंस कर सकते हैं। और जो स्टॉक के भी बारे आप सेलेक्ट करेंगे वहाँ पे आपका उस, उसका चार्ट भी मिल जाएगा एक दिन से लेके पाँच साल तक के लिए। Enough data not available for this script, चूँकि मैंने ऑलरेडी बता दिया कि आज सैटरडे, इसलिए सभी चैट नहीं मिल पा रहे हैं, बट मार्केट जब ओपन रहेगा उस टाइम में आपको चैट मिलते हैं। और नॉर्मली यहाँ से बाई सेल या सेट अलर्ट कर सकते हैं। सेट अलर्ट का मतलब कि जब बाई प्राइस अप या डाउन जाए उस स्थिति में यदि आपको अलर्ट चाहिए तो आप सेट कर सकते हैं, अलर्ट आपको मिल जाएंगे। डेट जब से जब तक आपको चाहिए, इसकी कोई खास नहीं है, सेट अलर्ट कर सकते हैं। ये आपको Zerodha में शायद नहीं है। तो ये सब खासियत है इस डायनेमिक प्लेटफॉर्म की। और सबसे बड़ी खासियत ये है कि किसी भी स्टॉक के बारे में आपको जानकारी मिलती है, उसी स्टॉक के बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। जो जैसे मैं मान लीजिए स्टॉक आज की डेट में कौन अप में चल रहा है, कौन डाउन में चल रहा है, उसी में यदि आप ट्रेड करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ से चूज़ करना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन यही आप जब Zerodha में जाइएगा, जैसे आ गए हम Zerodha में, तो Zerodha में आने के बाद में देखिए यहाँ ऊपर में आपको ये पेजेस हैं, पांच पेज दिए जाते हैं, पर पेज बीस स्टॉक आप ऐड कर सकते हैं, यानी कि टोटल आप फाइव पेज में बीस पच्चीस सौ हंड्रेड स्टॉक ही ऐड कर सकते हैं। और सिर्फ उन्हीं स्टॉक के बारे में आपको जानकारी मिलेगी डेली। जैसे पेज वन पे मैंने Arcam, Mitri, Just Dial, Titan, JP association, IDBI bank, PCS ये सब डाले हुए हैं। इसी तरह सेकंड पेज पे भी अलग अलग स्टॉक हैं, थर्ड पेज पे भी वही अलग अलग स्टॉक हैं, फोर्थ पे भी और फाइव पे भी। तो कुल मिलाकर देखिए तो बीस पच्चीस सौ सौ स्टॉक के बारे में ही आपको जानकारी मिलेगी। यदि आप और भी स्टॉक ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं, बशर्ते किसी भी एक पेज में बीस से ज़्यादा नहीं हो। जैसे जस्ट डायल मैंने कहीं ऐड किया होगा इस पेज में, कोई दूसरा स्टॉक यदि मैं ऐड करना चाहूँ, जैसे मैं जैसे मैं जिंदल स्टील, Jindal steel, Jindal steel NSE power, चलिए पावर पे ही क्लिक करते हैं, सेलर पावर। तो देखिए जिस जिंदल स्टील के यहाँ पे आ गया दो सौ छब्बीस पॉइंट पचास पे अभी चल रहा है। और जब तक ये हम ऐड नहीं करेंगे तब तक इसके बारे में आपको मार्केट मार्केट अपडेट के बारे में पूरी जानकारी नहीं मिलेगी। दूसरा का चीज़ ये है, यहाँ इसके बारे में चार्ट मिल जाएगा, डेप्ट में आपका वही सब दिखाएगा, price up down total total क्या था, वॉल्यूम क्या था, हाई कब हुआ, ओपन कब हुआ, कितना इसकी ओपन है, हाई है, ये सब वही सब जो उसमें था। यहाँ पे न्यूज़ नहीं मिल रहा है इससे अपडेट जो था, लेकिन डायनेमिक मिल रहा था, तो डायनेमिक में ये प्लस पॉइंट था, यहाँ पे ये माइनस पॉइंट दो ठो आ गया। अब दोनों का चार्जेस का यदि हम बात करें तो Zerodha डायनेमिक से सस्ता में ब्रोकर है, इसमें पर स्टॉक बीस रुपया या zero point zero point one percent देने पड़ते हैं। तो Zerodha एक एवरेज ब्रोकर है चार्जेस के मामले में, परंतु सर्विस के मामले में यदि बात किया जाए तो डायनेमी Religare का बेस्ट है, बाकी सब वही है। इसमें आपको निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स दो ऐड रहते हैं, इसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी, बाकी किसी के बारे में जानकारी नहीं मिलेगी। मार्केट वॉच में है, आप ऑर्डर यहाँ से डाल सकते हैं, पोर्टफोलियो में आप पोजीशन और होल्डिंग देख सकते हैं, न्यूज़ इन्फॉर्मेशन जो भी नोटिफिकेशन है बेल आइकन पर आपको मिलेंगे। यहाँ से आप पेंडिंग में जो भी स्टॉक आपका होगा उसका मिलेगा, और वॉच लिस्ट में अपनी ये आ गए। तो ये खामियां हैं कुछ Zerodha में, जिसके चलते आपका Religare का डायनेमिक एक Best broker साबित हो सकता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो आज का कैसा लगा कमेंट में करके बताना ना भूलें। फिर मैं आपके लिए एक नया वीडियो लाऊंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।